हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का त्रिपाठी sociology चैनल में। आज हम लोग A.R. Desai के विषय में जानेंगे कि A.R. Desai ने क्या क्या कार्य किए थे, भारतीय समाज के विविध पक्षों में उनका क्या क्या योगदान था और इन्होंने किस प्रकार का पद्धति दिया था, इनके मुद्दे क्या क्या थे। आ, आज इन सब विषय में हम लोग जानेंगे। तो आ, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि A.R. Desai जो है वो भारतीय समाज के राष्ट्रीय आंदोलन में किसान संघर्ष हुआ, गंदी बस्तियों और इन सबों के विषय में इन्होंने काफ़ी बात किया था। गंदी बस्तियों, राज्य और समाज के विषय में, फिर जो प्रजातांत्रिक आधार था। तो फिर यहाँ पे हम ये भी चीज़ देखते हैं कि A.R. Desai ज़्यादातर इन्होंने मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य का बल दिया था। मतलब जितना भी इन्होंने जिस भी विषय पर इन्होंने बात किया था वहाँ पर इन्होंने मार्क्सवादी उपागम से ही, मतलब उपागम, मार्क्सवादी उपागम को ही लेके उसी से इन्होंने बात की थी। तो आज हम A.R. Desai के विषय में उनकी पृष्ठभूमि को देखेंगे, क्या है उनके उद्देश्य, उनके प्रस्ताव और उनकी पद्धति और प्रकार और मुद्दे, इन सबों के विषय में आज हम बात करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ अगर आप मेरी वीडियो पे, मेरे इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। ज़्यादा से ज़्यादा इस, इसे स्टूडेंट्स तक पहुंचाने की कोशिश कीजिए। सो, अभी मैं आप लोगों को इनकी पृष्ठभूमि के विषय में बताऊंगी। तो आप लोगों को पता ही है कि मैं सारे जितने भी मेरे वीडियोज़ हैं उसमें मैं ऑब्जेक्टिव आप लोग को देती हूँ। तो ऑब्जेक्टिव मैंने इसमें नीचे के वीडियो में ऑब्जेक्टिव डाल दिया है सारा, अभी मैं वो चीज़ आप लोग को दिखा दूँगी। लेकिन उसको वीडियो स्टार्ट करने से पहले और वो चीज़ जो मैंने लिखा है उसको इन सबों को दिखाने से पहले मैं आप लोग को सिर्फ ऐसे ही इनका जो जीवन परिचय उसको डिफाइन करना चाहती हूँ। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इनकी पृष्ठभूमि क्या है। तो इनकी पृष्ठभूमि हम देखते हैं कि जो A.R. Desai है इनका पूरा नाम अक्षय रमनलाल देसाई है। इनका जन्म 16 अप्रैल 1915 ईस्वी को गुजरात के नाडियावाड़ में हुआ था, ठीक। और इनकी मृत्यु 12 नवंबर बड़ौदा में 12 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे बड़ौदा में हुआ था। बचपन में उन पर अपने पिता रमनलाल वसंतलाल देसाई का प्रभाव था, जो एक बड़े साहित्यकार थे और जिन्होंने 30 के दशक में गुजरात के युवकों को प्रेर प्रेरणाएं दी थी, मतलब मोटिवेट करते थे। A.R. Desai ने बड़ौदा, सूरत, बम्बई बड़ौदा, सूरत और बम्बई में A.R. Desai ने छात्र आंदोलनों में भाग लिया था। और उसके बाद इन्होंने स्नातक और स्नातकोत्तर एवं एलएलबी की परीक्षाएं मुंबई विश्वविद्यालय से ही पास की थी। फिर 1946 में जी एस घुरे के निर्देशन में इन्होंने पीएचडी की उपाधि प्राप्त की और बम्बई विश्वविद्यालय में उन्होंने अध्ययन किया। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाग अध्यक्ष बने और उन्नीस में उनका विवाह नीरा देसाई से हुआ, जो महिला अध्ययनों में थी। उन्नीस सौ तिरपन में उन्होंने ट्रॉट्स्की रेवोल्यूशनरी सो, सोशलिस्ट पार्टी की सदस्यता ग्रहण की, पर उन्नीस सौ इक्यासी में उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। फिर हम यहाँ पे देखते हैं कि A.R Desai जो है वो ऐतिहासिक द्वंद्वात्मक पद्धति का सदैव उपयोग करने वाले समाजशास्त्री थे। देसाई ने मार्क्स और एंगल्स का गहन अध्ययन किया था और बोलियन ट्रॉट्स्की से वे अधिक प्रभावित थे। वे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने मार्क्सवादी उपागम का अनुभाविक खोज के लिए उपयोग किया और साहित्यिक तथा क्षेत्रीय कार्य दोनों का उपयोग इन्होंने किया था। भारतीय सामाजिक संरचना और प्रक्रियाओं को समझने के लिए देसाई ने मार्क्सवादी उपागम को चुना था। वे मार्क्सवादी विचारधारा के घोर विश्वासी थे। वो मार्क्सवादी विचारधारा पर मतलब काफ़ी विश्वास करते थे। धर्म, संस्कार, परंपराओं के आधार पर भारतीय समाज की संरचना का कोई भी विश्लेषण उन्हें स्वीकार्य नहीं था। परिवार, गांव और अन्य सामाजिक संस्थाओं को समझने के लिए उनका दृष्टिकोण निरपेक्षता का था। उनका राष्ट्रवाद और उसके सामाजिक उत्तरदायित्व। फिर उन्होंने जो राज, उन्होंने मार्क्सवादी विश्लेषण के ऊपर मतलब इनकी बहुत सारी रचनाएं हैं जो अन्य भी, अन्य उपागमों पर भी आधारित है, लेकिन ये कुछ रचनाएं ऐसी हैं उनकी जो सिर्फ और सिर्फ मार्क्सवादी विश्लेषण पर ही आधारित है, जिसमें से पहला है, जिसमें से पहला है इनका उनका राष्ट्रवाद और उसके सामाजिक उत्तरदायित्व 1966, ग्रामों में आर्थिक विकास के लिए सामुदायिक विकास योजना परीक्षण 1959, फिर राज्य और राज्य और समाज के आमने सामने से उत्पन्न निदान तथा सामाजिक संरचना और राजनीति के संबंध में 1975, फिर नगरों में गंदी बस्तियां तथा जननांग की समस्याएं 1972 और कृषक आंदोलन का अध्ययन 1979। सभी मार्क्सवादी विश्लेषण के ऊपर आधारित थे। ये जितने भी थे ये सब मार्क्सवादी विश्लेषण के ऊपर आधारित थे। तो ये इनका पृष्ठभूमि हो गया, इन, इन, इनका जन्म कहाँ हुआ था, ये सारी चीज़ें हम इसमें बता दी हैं आप लोग को। अब हम यहाँ पे उनकी सॉरी देसाई की रचनाओं के विषय में जानेंगे कि देसाई की रचनाएं क्या क्या है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि इनका जो एक फेमस, सबसे फेमस जो इनका किताब है वो है the social background of Indian nationalism पहला है। दूसरा है करेंटली ऑपरेटिंग 1973, तीसरा है immanent features of Indian nationalism nationalism 1975, चौथा है the issues and problems of rural socio rural sociology in India 1969।
फिर पांचवा है slums and urbanisation of world context 1971। छठा है इनका state and society in India 1975। सातवां है इनका पीजेंट स्ट्रगल इन इंडिया 1979। आठवां है रूरल इंडिया इन ट्रांजिशन 1979। नौवां है इनका इंडियाज पाथ ऑफ डेवलपमेंट 1984। तो ये इनके रचनाएं हैं, इसको आप लोग लिख लीजिए, पढ़ लीजिए। और उसके बाद से हम यहाँ पे देखते हैं कि A.R Desai के साहित्य के निम्न बिंदुओं की चर्चा हम यहाँ पे करेंगे, जिसमें भारत में ग्राम, भारत में जो ग्राम है उनके विषय में इन्होंने चर्चा किया था, साहित्यिक चर्चा इनका था। दूसरा था भारतीय समाज का रूपांतरण क्या है, उस पर इन्होंने चर्चा किया। तीसरा इन्होंने भारतीय राष्ट्रवाद की सामाजिक पृष्ठभूमि पर बात की। फिर चौथा इन्होंने किसान किसान के संघर्षों पर बात किया और पांचवा इनका था राज्य और समाज पर इन्होंने बात किया था। तो ये सब जानने से पहले हम भारत में ग्राम की जो स्थिति है उसके विषय में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो भारत में जो ग्राम की स्थिति है उस पर इन्होंने कहा कि ब्रिटिश लोगों को, जब ब्रिटिश लोग आए थे उनके आने से पहले भारत में ग्राम एक स्वायत्त इकाई हुआ करते थे। ग्रामों की जो जनसंख्या थी कृषकों की थी, ग्रामों की जन सॉरी ग्रामों की जनसंख्या कृषकों की थी। किसान परिवार पीढ़ी दर पीढ़ी अपनी भूमि पर खेती करते थे, यही ग्राम की संस्कृति थी। उसके बाद से इन्होंने कहा कि ब्रिटिश शासन पहले गांव में व्यक्ति, परिवार और जाति ग्राम पंचायत के अधीन रहते अधीन होते थे। उस समय इसलिए भी था क्योंकि उस समय की अर्थव्यवस्था निम्न थी, स्थिर थी और निम्न स्तर की थी। सामाजिक दृष्टि से यह कठोर भी थी, कुछ भी परिवर्तन थे और संख्यात्मक थे, गुणात्मक नहीं थे। इन्होंने ग्राम की संरचना के विषय में बताया कि उसके यही सब संस्कृति थी, खेती हुआ करता था और उन पे पीढ़ी दर पीढ़ी लोग खेती करते थे। मतलब ये ग्राम का संरचना है ब्रिटिश लोगों के आने से पहले। फिर उन्होंने भारतीय समाज का जो रूपांतरण है उसके विषय में इन्होंने बताया कि सामंतवादी अर्थव्यवस्था से पूंजीवादी आर्थिक व्यवस्था का रूपांतरण भारत में ब्रिटिश शासन के कारण हुआ था। ठीक, ब्रिटिश ब्रिटिश प्रशासन ने व्यापार, उद्योग और वित्त के मामले में जो नीतियाँ अपनाई थी उनका उनकी प्रकृति पूंजीवाद थी। और उसके बाद से जब भी ब्रिटिश आया तो पूंजीवाद आ गया और पूंजीवाद के आने के बाद ये एक सामुदायिक आधार के स्थान पर व्यक्तिगत स्वामित्व की भावना उभर गई। जैसे बहुत बड़े औद्योगिक कारखाने खुले जहाँ पे मशीनें लाई गई हर प्रकार के कार्य करने के लिए, वहाँ पे मनुष्यों की ज़रूरत नहीं पड़ती, मशीनों से कार्य हो जाया करते थे। तो ये सारी चीज़ें बहुत घटने लगी। इसी तरह से नगरीकरण की भी व्यवस्थाएं बढ़ने लगी थी। तो उसी पर इन्होंने बात किया कि एक सामुदायिक आधार के स्थान पर व्यक्तिगत स्वामित्व की भावना उभर गई जब पूंजीवाद आया तब। उसमें आधुनिक उद्योगों के साम, सामने पुराने दस दस्तकार समाप्त हो गए। मतलब जो भी आधुनिक चीज़ें आई, जैसे खेत खेत के लिए पहले हल से बैल से जोता जाता था, फिर ट्रैक्टर आ गया, तो ऐसे बहुत सारे उद्योग आए।
कुएँ से पानी भरा जाता था तो फिर नल, उसके बाद से टोटी, पता नहीं क्या क्या सारी चीज़ें आने लगी। तो उद्योग कहीं ना कहीं आधुनिक उद्योगों के सामने पुराने दस्तकार समाप्त होते गए। मतलब ये नहीं कि लोग आधुनिक चीज़ों को भी रखें, पुरानी चीज़ों को भी रखें, लेकिन ये तो होता है ना कि कोई भी नई चीज़ें पाते हैं तो हम पुरानी चीज़ें खोते हैं, या पुरानी चीज़ों को छोड़ के ही हमें नई चीज़ें अपनानी पड़ती है। तो वही सारी बातें हैं इसमें कि इन्होंने कहा था। फिर इन्होंने कहा था कि पूंजीपति कृषि मजदूर, किराएदार, व्यापारी जैसे नए वर्ग उभर गए। ये सब वर्ग जो नहीं थे वो सब उभर गए। फिर इसमें इस ब्रिटिश प्रभाव ने भारतीय समाज की स्वायत्तता को भी बदल दिया। भूमि लगान व्यवस्था, कृषि का व्यापारीकरण, भूमि के टुकड़े इत्यादि को नए, इत्यादि नए स्वरूप थे। फिर इन्होंने ये भी देखा कि भारत में जो, भारत में पूंजीवाद आने के बाद से गरीबी बढ़ी थी, भूमि स्वामियों द्वारा शोषण बढ़, शोषण जो था वो बढ़ गया था। फिर इससे कृषक सामाजिक व्यवस्था में नए वर्ग जैसे जमींदार और जिनके जिनके पास ज़्यादा ये जमींदार हो गए, अनुपस्थिति अनुपस्थिति भूमिपति और कृषक मजदूर जैसे वर्ग पैदा हुए थे। मतलब जो कृषि थी उसमें भी कई प्रकार के वर्ग आ गए पूंजीवाद के आने पर। और छोटे मोटे व्यवसायिक के रूप में हम देखें तो समाज में पूंजीपति आने के कारण औद्योगिक मजदूर हो गए, छोटे व्यापारी, व्यावसायिक वर्ग जैसे डॉक्टर, वकील, इंजीनियर, ये सब नए नए तरह के लोग उभरे। फिर इन्होंने फिर उन्होंने समाज के रूपांतरण के विषय में एक और बात कही जिसमें ये था कि इन्होंने कहा कि ब्रिटिश लोगों ने अगर बहुत सारी पूंजीवाद आने के बाद से यदि बहुत सारी प्रॉब्लमें हुई हैं ब्रिटिश लोगों ने ब्रिटिश के प्रशासन के बाद से, तो कुछ अच्छाइयाँ भी हुई हैं, जिसमें रेलवे लाइनें डाली गई थी, डाक सेवा प्रारंभ किया गया था, एक से प्रभावी कानून बनाए गए थे और अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ की गई थी, जिससे भारतीय समाज में गुणात्मक परिवर्तन हुआ था। ब्रिटिश ब्रिटिश प्रयत्नों से एक नई शोषणवादी व्यवस्था प्रारंभ हुई थी। यह भी सत्य है कि इन प्रयत्नों से जो हमारा भारत है वो एक हो गया था। ये सारी चीज़ें करने के बाद एक हो गया था। बिखरा हुआ भारत एक मुख्य धारा से परिवर्तित हो गया। इसका असर सामाजिक आंदोलनों, सामूहिक प्रतिनिधित्व, राष्ट्रीय भावनाओं के और उदय और भारत के लोगों में एक नई चेतना के रूप में देखने को मिलता है। तो ये था भारतीय समाज का रूपांतरण। फिर राष्ट्रवाद की सामाजिक पृष्ठभूमि क्या थी, ये हम देखते हैं कि भारतीय राष्ट्रवाद का द्वंद्वात्मक परिप्रेक्ष्य से, मतलब द्वंद्वात्मक परिप्रेक्ष्य से समझने पर, समझने का व्यापक प्रयास A.R Desai ने किया था। इन्होंने कहा कि भारत का राष्ट्रवाद ब्रिटिश लोगों द्वारा नई भौतिक परिस्थितियों के निर्माण के कारण हुआ है। ब्रिटिश लोगों ने औद्योगिकरण और आधुनिकीकरण के माध्यम से कई संरचनाएं पैदा की है। इससे नए नए आर्थिक संबंध पैदा हुए। जैसे जैसे संबंध परिवर्तित होते वैसे वैसे ही पहले से स्थित पारंपरिक आर्थिक संस्थाओं में परिवर्तन प्रारंभ हुए। उनका विचार था कि परंपराओं में आर्थिक संबंधों के परिवर्तन स्वयं परंपराओं को बदल देंगे। उनका विश्वास था कि औद्योगिक विकास, आर्थिक वृद्धि और शिक्षा आदि नई सामाजिक और भौतिक परिस्थितियों को बदलेंगे तथा जाति संरचना को छिन्न भिन्न कर देंगे। देसाई परंपरा के विश्लेषणों का विश्लेषणों को महत्वपूर्ण नहीं मानते थे। वे परंपरा की जड़ें भारत की अर्थव्यवस्था तथा उत्पादन के संबंधों के साथ जुड़ी हुई ही मानते थे। इसी आधार की सार्थकता होते हुए, सार्थकता करते हुए योगेंद्र सिंह भी इनकी कथनों में सहमति भरते हैं। तो ये इनका राष्ट्रवाद था। फिर इन्होंने हाँ राष्ट्रवाद में एक और चीज़ थी कि इन्होंने भारत की स्वतंत्रता के बाद जो नए राज्य उभरे वह पूंजीवाद राज्य था। उनकी रचनाओं में राज्य तथा पूंजीवाद के संबंधों का विवेचन किया गया। सारी व्यवस्थाओं ने दो काम किए। पहले संपत्तिवान लोगों को संपत्तिवान लोगों का सहयोग तथा समर्थन किया और दूसरा इन्होंने शोषित वर्ग का दमन किया। अपनी पुस्तक इंडियाज पाथ ऑफ डेवलपमेंट में इन्होंने इसे खुलकर बताया है और विदेशी साम्राज्यवादियों, भारतीय व्यवस्थाओं के साथ किस प्रकार से बिहेव था, उनका क्या व्यवहार था उनके विषय में, इसके विषय पर भी इन्होंने बताया है। फिर इन्होंने किसान संघर्ष के फिर इनका जो चौथा है किसान संघर्ष, उसके विषय में हम देखेंगे कि इन्होंने कहा है कि इन्होंने अपनी दो पुस्तक पीजेंट स्ट्रगल इन इंडिया 1979 और agrarian struggle in India after independence 1986 में देसाई ने स्वतंत्रता से पहले और स्वतंत्रता के बाद किसानों का जो स्थिति है उसके विषय में इन्होंने बात किया था किसान संघर्ष में। फिर राज्य और समाज में इन्होंने the state and society in India 1975 में देसाई ने बड़ी संख्या में अकादमिक द्वारा स्थापित आधुनिकीकरण की समीक्षा प्रस्तुत की थी। इनका मानना था कि आधुनिकीकरण की अवधारणा वस्तुतः पूंजीवाद का ही रास्ता है या पूंजीवाद के मूल्यों का वादा है। शासक वर्ग द्वारा पूंजीवाद को स्थापित करने के लिए इसे विकास की महत्वपूर्ण विचारधारा कहा गया है। तो ये सारी चीज़ें। फिर इन्होंने राज्य और समाज में अल्पसंख्यक औरतों, गंदी बस्तियों में रहने वाले लोगों, प्रेस और अन्य संचार साधनों पर होने वाले अधिकारों के हनन की चर्चा इन्होंने इसमें की थी। तो ये सारी चीज़ें हैं इनकी। और ये हम देखते हैं कि ये मार्क्सवादी के काफ़ी मार्क्सवादी के ही मार्क्सवादी को ये सपोर्ट करते थे, उसी के आधार पर ये उपागम इन्होंने अपने रचनाओं को लिखा है। फिर यहाँ पे जो मैंने बोला था कि ऑब्जेक्टिव, तो ऑब्जेक्टिव मैंने यहाँ पे लिख दिया है।
कि अक्षय रमनलाल देसाई उन, इनका पूरा नाम था और इनका पूरा जीवन काल 1915 से 1994 तक चला था। तो उसके बाद से 16 अप्रैल 1915 को उनका जन्म हुआ था। बड़ौदा में 12 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को इनकी मृत्यु हुई थी। इनके पिता का नाम रमनलाल वसंतलाल देसाई था, जो एक बड़े साहित्यकार थे। फिर हम देखते हैं कि बड़ौदा, सूरत और बम्बई में A.R. Desai ने छात्र संघ आंदोलनों में भाग लिया था। फिर स्नातक और स्नातकोत्तर एवं एलएलबी की परीक्षाएँ इन्होंने मुंबई विश्वविद्यालय से पूर्ण की। फिर 1946 में जीएस घुर्रे के निर्देशन में इन्होंने पीएचडी की उपाधि प्राप्त की थी। इनका विवाह नीरा देसाई से हुआ, जो महिला अध्ययनों में थी। ऐतिहासिक द्वंद्वात्मक पद्धति का सदैव उपयोग किया इन्होंने। फिर हम यहाँ देखते हैं कि इन्होंने देसाई ने मार्क्स और एंजल्स का गहन अध्ययन किया था। भारतीय सामाजिक संरचना और प्रक्रियाओं को समझने के लिए इन्होंने मार्क्सवादी उपागम को चुना था। फिर राष्ट्रवाद और उससे सामाजिक उत्तरदायित्व 1966, ग्रामों में आर्थिक विकास के लिए सामुदायिक विकास योजना का परीक्षण 1959, राज्य और समाज के आमने सामने से उत्पन्न निदान तथा सामाजिक संरचना और राजनीति के संबंध 1975 और नगरों में गंदी बस्तियों तथा जननांग की समस्या 1972 और कृषक आंदोलनों का अध्ययन 1979। ये सभी जितने भी ये चारों हैं, ये जो मैंने हाँ यहाँ से लेके और ये ये जितनी भी चीज़ें थी, ये, ये जितने भी इन्होंने रचनाओं के विषय में बात किया वो पूरे के पूरे मार्क्सवादी विश्लेषण पर आधारित थे। पूंजीवाद के आने पर बुजुर्वा एवं गांव में तुच्छ बुजुर्ग आदि के कारण भी देखने को मिलते हैं। फिर बुजुर्वा, बुजुर्वा क्या है ये हम देखते हैं कि बुजुर्वा जो है वो अर्धसामंतवाद के प्रतीक थे और पूंजीवाद के समय इन, इन, हाँ, इन ये जो जितने भी थे ये लोग उभरे थे पूंजीवाद के बाद। फिर डीपी मुखर्जी 1959 की तरह A.R. Desai ने भी भारतीय समाज को मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य में देखा था। अभी मैंने ग्राम संरचना, भारतीय समाज का रूपांतरण, ये सब आप लोग को बताया ही है, आप देख लीजिए। सब वीडियो रोक के आप लोग इसे लिख भी सकते हैं। ये सब चीज़ें मैंने आप लोग को बता दी है। सो सो आज हम लोग का ये मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव जो है हमारा ये भी ख़त्म हो गया। इसके भी और इनका एक और जो थे उनका मैंने वीडियो आप लोग को दे ही दिया था। फिर हम देख लेते हैं कि हमारा इंडोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ख़त्म हो गया, जिसमें जे एस घुर्रे, इरावती कर्वे को पढ़ना था, हमने पढ़ लिया। फिर स्ट्रक्चरल फंक्शनल पर्सपेक्टिव में हम लोगों ने एम एन श्रीनिवास और एस सी दुबे को भी पढ़ लिया। फिर रामकृष्ण मुखर्जी का वीडियो मैंने कल आप लोग को दिया था, A.R. Desai, ये मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव, ये भी हम लोगों ने पढ़ लिया। फिर सिविलाइजेशन पर्सपेक्टिव एन के बॉस, एक यही बचे हैं, इन्हें पढ़ना है। Subaltern perspective B R Ambedkar और डेविड हार्डीमैन, इन लोगों को भी हम लोगों ने पढ़ लिया है। अब हमें सिर्फ सिविलाइजेशन पर्सपेक्टिव एन के बॉस के विषय में आप लोग को बतानी है। इनका भी वीडियो मैं आप लोग को आगे, इनका वीडियो मैं आगे वाली वीडियो बना दूंगी इन्हीं के इन्हीं के ऊपर। फिर उसके बाद से मैं आप लोगों का ना वो third paper development of sociology शुरू करूँगी। सो गाइज़, मैं आप लोगों से यही कहूँगी कि प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना प्लीज़ मत भूलिए और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए इसे स्टूडेंट तक पहुँचाने के लिए। और आप लोग को जिस चीज़ का भी नोट्स चाहिए, जो भी चीज़ें चाहिए, आप लोग मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं आप लोग को वो देने की कोशिश करूँगी। और हाँ, और हमारा जो एन के बॉस का है उनके विषय में हम अपना अलग अलग तरीके से बात करेंगे, मतलब अलग वीडियो में बात करेंगे। और इन लोगों का जो भी चीज़ है वो मैं आप लोग को बहुत शॉर्ट में पढ़ा रही हूँ, ज़्यादा बड़ा नहीं लेके जा रही हूँ। और बाद में जब भी हमारा एग्ज़ाम ख़त्म हो जाता है, क्योंकि अभी हमारा काम है कि ये सब चीज़ें मैं कंप्लीट कराऊँ आप लोग का, जितना हो सकता है मैं करवा रही हूँ, तो वो चीज़ मैं कंप्लीट कराऊँ। असाइनमेंट मैंने दे ही दिया और सारी चीज़ें और भी जो भी हमारे नोट्स हैं उन सबको मैं आप लोग को दे ही रही हूँ। सो गाइज़, मैं वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय, अच्छे से रहिए, मास्क लगा के रहिए। बाय।